Hello everyone, this is Anurag Jha and welcome to Education Baba. यदि आप लोग 2021-22 में ट्वेल्थ की तैयारी कर रहे हैं और आपको सिलेबस के बारे में कुछ भी पता नहीं है और आप डिटेल में जानना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको पूरे हर चीज़ डिटेल में बताऊंगा। जैसे कि बुक्स हो गए हमारे, बुक्स के कौन कौन से पब्लिकेशन के होने चाहिए वो सारी चीज़ें चर्चा करूँगा। फिर मैं आपको बताऊँगा कि क्वेश्चन का पैटर्न क्या होता है। साथ ही मैं आपको चैप्टर बाय चैप्टर सारे मार्क्स भी बताऊंगा कि क्यों किस चैप्टर से कितने मार्क्स के प्रश्न पूछे जाते हैं। हम फिर स्ट्रेटजी डिस्कस करेंगे। फिर मैं आपको बताऊंगा कि हम लोग इफेक्टिवली ऑनलाइन यदि आप लोगों ने कोर्स परचेज कर लिया है कहीं से या करने वाले हो तो वो सारी चीज़ें भी मैं आपको यहाँ पे डिस्कस कर दूंगा, ठीक है। उसके बाद टाइम टेबल मैं बताऊंगा कि कितनी घंटे पढ़ने चाहिए रोज़, ताकि जो देखो ये सारी चीज़ें जो मैंने आपको यहाँ पे पॉइंट बना के दिया है ना, वो सारे मैंने जो भी पिछले पाँच सालों से मैं ऑनलाइन में पढ़ा रहा हूँ और इसमें जितने भी मैंने चार या पाँच एटलीस्ट मैंने पाँच जो है टॉपर्स के साथ चर्चा की है, तो उन सब में जो मैंने गुण पाए, जो एक कॉमन सा लक्षण हम लोग हमें उस उनमें दिखा है, उन सारी चीज़ों की हम लोग यहाँ पे चर्चा करेंगे। और फिर मैं बताऊंगा कि कैसे आप लोग भी हाईएस्ट मार्क्स स्कोर कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद मैं आपको टाइम टेबल के बाद जो है यहाँ पे नोट्स बनाना बताऊंगा कि खुद से नोट्स कैसे बनाया जाता है, ताकि आप जो है नोट्स ऐसे बनना चाहिए कि आप एक वीक में लास्ट टाइम में जब होता है तो उसमें बच्चे क्या होते हैं ठीक से पढ़ नहीं पाते, तो नोट्स इस तरह से बना होना चाहिए कि आप एक वीक में पूरा का पूरा सब्जेक्ट रिवीजन कर लो, ठीक है। उसके बाद आपको मैं बताऊंगा कि एटलीस्ट वन ईयर के लिए हमें क्या छोड़ना चाहिए और क्या हमें जो है कस के पकड़ के पकड़े रखना चाहिए, ताकि जो है हम अच्छे से अच्छे मार्क्स को स्कोर कर पाएँ, ठीक है। और इन सब चीज़ों के लिए जो है आप अपने टीचर पर विश्वास रख सकते हो, ठीक है। और ताकि क्या हो जाए, देखो जब भी आप एक, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आप किसी भी टीचर को ऐसे ही चुन लो, चुनने में टीचर को टाइम लगाओ, लेकिन जब आप टीचर को चुन लो तो उस पर विश्वास रखिए, ठीक है। वो आपको जो है देखिए टीचर जो होते हैं वो हंड्रेड परसेंट आपको बहुत ही अच्छी नॉलेज देते हैं, अच्छी जानकारियाँ देते हैं, तो उनके साथ जो है सम्मानपूर्वक रहिए, ठीक है। तो यहाँ पे मैं बात करता हूँ सबसे पहले बुक्स की, मैं बिल्कुल टाइम वेस्ट नहीं करूँगा आपका यहाँ पे। तो यहाँ पे जो है बुक्स की बात मैं करता हूँ। देखो बुक्स जो है आपको सबसे पहले एन सी ई आर टी होनी ही चाहिए आपके पास। एन सी ई आर टी इस लिहाज से क्योंकि ये काफ़ी बेसिक बुक होती है, ये आपको रीडिंग देनी चाहिए। इसके साथ यदि आपके पास पैसे हैं, अफोर्ड कर सकते हो, तो कोई भी एनी रेफरेंस बुक ले सकते हो, एनी पब्लिकेशन, किसी पब्लिकेशन का, ठीक है। ताकि आपको जो वहाँ पे देखो रेफरेंस बुक में क्या होता है कि वहाँ पे जो आपको डिटेल में सारी चीज़ें बताई होती हैं, आप किस पब्लिकेशन का रेफरेंस बुक लेना चाहिए आपको, इसका अगर आप लोग कमेंट करोगे तो मैं आपको इस पर एक सेपरेट वीडियो दे दूंगा, ठीक है। लेकिन आपके पास एन सी ई आर टी होनी चाहिए एटलीस्ट, ठीक है। यदि आपने रेफरेंस बुक ले लिया और एन सी ई आर टी नहीं ले सकते तो आप आजकल जो है काफ़ी सारे एप्लीकेशंस हैं जिस पे जो है आपको N C E R T books free में अवेलेबल हो जाती हैं। इवन आप यदि प्ले स्टोर से Education Baba App भी डाउनलोड कर लेते हो तो वहाँ पे आप फ्री ऑफ कॉस्ट आपको वहाँ पे एनसीईआरटी बुक मिल जाएगी, पार्ट वन और पार्ट टू दोनों मिल जाएगी, ठीक है। और आपको जो है इस ट्वेल्थ के सिलेबस में केमिस्ट्री में जो है कुल सोलह जो यहाँ पे प्रश्न, सॉरी सोलह चैप्टर जो है यहाँ पे आपको करने होते हैं, ठीक है। और ये सोलह चैप्टर जो है आपको बहुत अच्छे से क्लियर करनी होती है। तो यहाँ पे देखिए सोलह चैप्टर कौन-कौन से होते हैं वो, तो यहाँ पे सबसे पहले हमारा सॉलिड स्टेट आता है, जिससे हम लोगों को चार मार्क्स के प्रश्न पूछे जाते हैं। उसके बाद सॉल्यूशन का यहाँ पे आपको जो है प्रश्न आते हैं, इससे जो है पाँच नंबर के प्रश्न जो है यहाँ पे पूछे जाते हैं। तो कुल आपके यहाँ पे नौ हो गए। उसके बाद इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री यानी कि विद्युत रसायन से आपके प्रश्न पूछे जाते हैं। उसके बाद रसायन बलगतिकी से आपको यहाँ पे पाँच नंबर के प्रश्न पूछे जाएंगे। फिर पृष्ठ रसायन से चार नंबर के प्रश्न पूछे जाएंगे। इसके अलावा यहाँ पे तत्वों के निष्कर्षण के सिद्धांत एवं प्रक्रम के जो से जो यहाँ पे कितने प्रश्न पूछे जाते हैं, तो कुल तीन मार्क्स के प्रश्न यहाँ पे पूछे जाते हैं, ठीक है। और ये जो आपके कुल यहाँ पे कुल कितने हो गए, पाँच, जो एक से पाँच तक जो आते हैं, ठीक है। यहाँ पे जो भी आपको एक से पाँच तक में आपको चैप्टर्स मिल रहे हैं सरफेस केमिस्ट्री तक, ये सारे आपके फिजिकल केमिस्ट्री के चैप्टर्स होते हैं, ठीक है। उसके बाद जो है यहाँ से चैप्टर सिक्स से आपका इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री शुरू हो जाता है। यहाँ पे जो है आपको तत्वों के निष्कर्षण के सिद्धांत, फिर पी ब्लॉक और D and F block element पढ़ना होता है, फिर उप सहसंयोजक यौगिक। तो ये कुल जो है चार यहाँ पे आपको चैप्टर्स पढ़ने होंगे इनऑर्गेनिक के अंदर। तो कुल पाँच और चार मिलाकर कितने हो गए, नौ। तो ये जो है कुल आपको पार्ट वन बुक जो पार्ट वन है आपका यहाँ पे, उसमें कुल नौ चैप्टर्स आपको क्लियर करने होते हैं और इससे कुल जो है बयालीस मार्क्स के प्रश्न पूछे जाते हैं। तो कुल जो सत्तर मार्क्स के प्रश्न में से बयालीस मार्क्स के प्रश्न सिर्फ आपको केमिस्ट्री के पार्ट वन से ही आपको पार्ट वन जो बुक होता है हमारा उससे ही यहाँ पे क्या होगा पूछा जाता है, ठीक है। और शेष जो अट्ठाईस मार्क्स होते हैं वो पार्ट टू से पूछे जाते हैं। पार्ट टू जो है मैं बेसिकली आपका यहाँ पे ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के रूप में आता है। तो इसमें halo alkane and halo arene, उसके बाद अल्कोहल, फिनॉल और ईथर, इससे भी चार मार्क्स और इससे भी चार मार्क्स के प्रश्न पूछे जाते हैं। इसके अलावा एल्डिहाइड, कीटोन और कार्बोक्सिलिक एसिड जो बारहवां चैप्टर है आपका, इससे जो है ये छः मार्क्स के प्रश्न पूछे जाते हैं। फिर आपका तेरहवां चैप्टर आता है नाइट्रोजन युक्त कार्बनिक यौगिक, इससे चार मार्क्स के प्रश्न पूछे जाते हैं। इसके बाद चौदह नंबर चैप्टर है आपका जैव अणु, ठीक है, बायोमोलिक्यूल्स, इससे जो है कुल आपके चार मार्क्स के प्रश्न पूछे जाते हैं। इसके अलावा पंद्रह नंबर जो चैप्टर आता है वो आपका यहाँ पे क्या है कि बहुलक है यानी कि पॉलीमर्स हैं, इससे आपको कुल तीन मार्क्स के प्रश्न पूछे जाएंगे। और फिर जो है दैनिक जीवन में रसायन यानी कि केमिस्ट्री इन एवरीडे लाइफ से जो है कुल तीन मार्क्स के प्रश्न पूछे जाते हैं। तो इस तरह से कुल अट्ठाईस मार्क्स के प्रश्न पूछे गए, पार्ट वन से बयालीस, पार्ट टू से यहाँ पे अट्ठाईस, तो कुल हो गए आपके सत्तर मार्क्स। और उसके बाद जो तीस मार्क्स आपका बचता है उस तीस मार्क्स के प्रश्न में जो है आपको प्रैक्टिकल के रूप में ले लिया जाता है। तो कुल आपके यहाँ पे हो गए कितने, हंड्रेड मार्क्स के एग्जाम इस तरीके से आपका होता है। अब क्वेश्चन पूछने का पैटर्न हम लोग देख लेते हैं। तो यहाँ पे पैटर्न में देखो, पैटर्न में जो आपको पूछा जाएगा, जो मैं यहाँ पे बात कर रहा हूँ इक्कीस बाईस सेशन के लिए, ठीक है, तो उसमें जो है आपको कुल बयालीस प्रश्न होंगे ऑब्जेक्टिव के रूप में, जिसमें से आपको पैंतीस प्रश्न के जवाब देने होंगे और प्रत्येक प्रश्न क्या होगा यहाँ पे एक नंबर का होता है, तो कुल आपके पैंतीस मार्क्स के ऑब्जेक्टिव प्रश्न जो है यहाँ पे आएंगे। उसके बाद आते हैं शॉर्ट आंसर टाइप, यानी कि लघु उत्तरीय प्रश्न। तो अठारह प्रश्नों में से आपको दस के जवाब देने होते हैं, प्रत्येक प्रश्न दो मार्क्स के होते हैं, तो कुल बीस मार्क्स का आपको लघु उत्तरीय प्रश्नों के जवाब देने होते हैं। उसके बाद आते हैं दीर्घ उत्तरीय प्रश्न, जो छः प्रश्न दिए जाएंगे, जिसमें से तीन का जवाब देना होता है, प्रत्येक प्रश्न जो है पाँच मार्क्स का होता है, तो यहाँ पे कुल जो है पंद्रह मार्क्स के जो यहाँ पे दीर्घ उत्तरीय प्रश्न जो है आपके पास आएंगे। इस तरह से अगर देखें तो पैंतीस, बीस और पंद्रह कुल मिलाकर हो गए सत्तर, और इसके अलावा जो तीस बचते हैं वो आपको यहाँ पे तीन से पाँच प्रैक्टिकल क्वेश्चंस जो लिख के यहाँ पे आपको अपने कॉलेज में जमा करने होते हैं, जिससे आपको तीस मार्क्स मिलते हैं। तो कुल मिलाकर यहाँ पे हो गए आपके कुल कितने, सौ मार्क्स के जो एग्जाम इस तरीके से आपके होते हैं। ठीक है, अब आइए, ये तो आप आपको इससे जानकारी मिल गई कि बुक्स में कौन-कौन से chapters हैं, ठीक है, और फिर जो है आपके पैटर्न क्या हैं, एग्जाम का जो पैटर्न है वो किस तरीके से आपसे पूछा जाता है, तो ये चीज़ आपको जो है अच्छे तरीके से जानकारी यहाँ पे मिल गई। अब हम लोग देखते हैं कि हमारी स्ट्रेटजी क्या होनी चाहिए एक अच्छा जो है यहाँ पे अच्छे तरीके से syllabus ख़त्म कर देने के लिए, ताकि लास्ट टाइम में जाकर बहुत ज़्यादा बर्डन ना बन सके। ठीक है, तो इसके लिए एक अच्छी रणनीति की ज़रूरत होती है, तो इसी को हम लोग यहाँ पे बात करते हैं। ठीक है, तो देखिए सबसे पहले हम लोग स्टडी पे ध्यान देते हैं। कई बच्चे क्या करते हैं कि शुरू से प्रैक्टिस पे ध्यान देते हैं, नहीं, पहले स्टडी करो फिर प्रैक्टिस करो। ठीक है, या फिर दोनों को आप साथ लेके चल सकते हो, जिस तरीके से आप आपको ज़्यादा बेहतर लगता है उस तरीके से आप ये कर सकते हो। ठीक है, तो देखो जो मैंने टॉपर्स के अंतर्गत मैंने यहाँ पे जितने भी यहाँ पे प-, चार टॉपर्स से मैंने बात करी, ठीक है, पिछले लगभग तीन चार सालों में मैंने चार पांच टॉपर्स से जो यहाँ पे बात करी है, तो उन सब के में जो है एक कॉमन हैबिट मैंने पाई कि क्लास जाने से पहले वो लोग बुक रीडिंग का जो है हैबिट उनमें था। ठीक है, यानी कि वो क्लास करने से पहले या क्लास अटेंड करने से पहले वो क्या करते थे कि एन सी ई आर टी बुक को एटलीस्ट पढ़ लेते थे। ठीक है, उसके बाद वो क्लासेस ज्वाइन करते थे। अब यहाँ पे क्या है कि क्लासेस का भी दो टाइप हो गया है आजकल, एक ऑनलाइन और एक ऑफलाइन। ठीक है, तो ये मैं ऑ-, ऑनलाइन क्लासेस और ऑफलाइन क्लासेस के बारे में आगे अभी डिस्कस करूंगा दो मिनट बाद। ठीक है, तो बने रहिए हमारे साथ। इसके अलावा जब क्लास आप कर लो तो उसके बाद आप एक अपना पर्सनल नोट्स बनाओ। ठीक है, आंसर राइटिंग का भी प्रैक्टिस डालिए, जैसे कि आप मान लीजिए, मान लो कि एक चैप्टर आपका पहला चैप्टर सॉलिड स्टेट खत्म हो गया। ठीक है, तो अब यहाँ पे क्या करो कि उसका नोट्स बना लो खुद से। ठीक है, खुद से एक तो इंस्टीट्यूट आपको देता है, जैसे कि हमारा, हम लोग भी आपको यहाँ पे क्या करेंगे, नोट्स देंगे। ठीक है, लेकिन आप एक नोट्स खुद से भी बनाइए। अब वो नोट्स कैसे बनाना है ये भी हम लोग अभी आगे चर्चा करेंगे। ठीक है, साथ में उस chapters के अंतर्गत जो भी प्रश्न आते हैं उस, उस प्रश्नों को भी लिखने का प्रयास करिए, नहीं बने तो अपने शिक्षकों से पूछिए। ठीक है, और ये क्या होएगा, हो जाएगा, इससे आपको जो है आंसर्स लिखने की प्रैक्टिस शुरू से ही हो जाएगी। ठीक है, और इन, इन तीनों चीज़ों को करने के बाद आप में जो है रिवीजन की जो यहाँ पे हैबिट होनी चाहिए, आप अच्छे तरीके से रिवीजन करो। अब रिवीजन कैसे करना है ये भी मैं अभी आपको बताऊंगा, अभी सिर्फ आप मेनली पॉइंट डिनोट करते चलो, ठीक है। उसके रिवीजन करो और साथ में जो सप्ताह में, सप्ताह में एक बार, ठीक है, यानी कि वीक में एक बार जो है आपको अपना एक टेस्ट में पार्टिसिपेट करना है और कभी भी डीमोटिवेट नहीं होना है कि एक टेस्ट में आपका ख़राब नंबर चला गया तो इसका मतलब आप पढ़ नहीं रहे हो, ऐसा डीमोटिवेट नहीं होना। अगर ऐसा कभी-कभी फील हो तो आप कभी कुछ वीडियो जो है यूट्यूब पे काफ़ी सारे वीडियोज़ हैं जो मोटिवेशनल हैं, आप वहाँ से देख सकते हो, ताकि वहाँ पे क्या हो जाए कि आपको जो है फिर से एक नई एनर्जी मिल सके, आप अपनी तैयारी जारी रख सको, ठीक है। लेकिन देखो इतनी सारी चीज़ें आपको करने के साथ साथ आपको ये भी इंश्योर करना है कि आपको जो है यहाँ पे जो आपका पूरा का पूरा सिलेबस है, मैंने बताया कि chemistry के अंतर्गत सोलह चैप्टर हैं या फिर कोई भी सब्जेक्ट है, ठीक है, वो आपको अक्टूबर तक हंड्रेड परसेंट क्लियर हो जाने चाहिए, ठीक है। अक्टूबर तक यदि क्लियर हो जाता है और साथ में आप थोड़ी बहुत आंसर प्रैक्टिस कर लेते हो तो ये चैप्टर वाइज, ठीक है, उस समय ध्यान रखिएगा कि इस समय जो आप आंसर राइटिंग कर रहे होते हो वो आपको क्या होना चाहिए, यहाँ पे आपको चैप्टर वाइज आंसर प्रैक्टिस करनी है, ठीक है। और अक्टूबर तक सिलेबस खत्म हो जाने के बाद नवंबर और दिसंबर में आप क्या करो कि अगर आप चाहो तो गेस पेपर ले सकते हो या फिर आपने जो नोट्स बनाया है या आपके इंस्टीट्यूट द्वारा जो भी नोट्स दिए गए हैं उसको रिवाइज कर सकते हो, ठीक है। और साथ में ही आप आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस भी कर सकते हो। साथ में बहुत सारे वीडियोज़ आपको यूट्यूब पे अवेलेबल मिल जाते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट, तो वहाँ से आप जो है ऑब्जेक्टिव प्रश्नों को जो यहाँ पे देख सकते हो। उसके बाद जो है देखो ऑब्जेक्टिव प्रश्न जैसे ही आपको देखोगे साथ में सब्जेक्टिव प्रश्न भी करते चलना, लेकिन याद रखना इसमें, ठीक है। कई सारे बच्चे गलती यहाँ पे क्या करते हैं कि वो सीधा सीधा मैराथन क्लासेस देखने लग जाते हैं या फिर ऐसे वीडियोज़ खोजते हैं जिसमें एक ही वीडियो में पूरे के पूरे आपको सारे ऑब्जेक्टिव या सब्जेक्टिव प्रश्न दिए हों। ऐसे ऐसे वीडियो से इस समय बचिए। नवंबर और दिसंबर के टाइम में बिल्कुल ऐसे वीडियोज़ मत देखिए। आप ऐसे इस टाइम में जो है चैप्टर बाय चैप्टर प्रश्न सॉल्व करने की प्रैक्टिस करिए, ठीक है। ये जो है आपको धीरे धीरे इंक्रीज करेगा ताकि आप आपका बेस इतना मजबूत हो जाएगा कि आप जो है जैसे ही दिसंबर ख़त्म होगा, ठीक है, इसमें आप देखो नवंबर अक्टूबर में आपका सिलेबस ख़त्म हुआ, इसके साथ ही नवंबर दिसंबर में आपने इतनी सारी आंसर राइटिंग प्रैक्टिस भी चैप्टर वाइज शुरू कर दी और साथ में किसी भी कोई भी एक क्रैश कोर्स ले लो, ठीक है, और मॉडल पेपर वगैरह भी बनाने शुरू कर दो, ठीक है। और मॉडल पेपर के बारे में मैं आपको बता दूं कि कम से कम जैसे एक सब्जेक्ट आपका chemistry है तो इसमें जो है आपको कम से कम दस मॉडल पेपर जो है यहाँ पे बनाने चाहिए, यानी कि एक मॉडल पेपर के अंत का बुक यदि लेते हो तो उसमें कुल पाँच होते हैं, तो एटलीस्ट आप दो यहाँ पे क्या करो मॉडल पेपर ले लो, ठीक है, ताकि आप दस प्रैक्टिस जो है प्रैक्टिस सेट आपको अच्छे से कर लेनी है। अब जैसे ही दिसंबर ख़त्म होगा तब तक आपका जो है तैयारी बहुत अच्छी हो जाएगी अगर ये रूटीन फॉलो करते हो तो। तो आप जो है यहाँ पे क्या करो कि उसके बाद जो है आप मैराथन क्लासेस जो होती हैं या फिर जो भी एक साथ जो दो सौ, तीन सौ, चार सौ प्रश्नों वाले जो वीडियोज़ होते हैं वैसे वीडियोज़ को देख सकते हो और क्वेश्चंस आंसर राइटिंग, सब्जेक्टिव प्रश्नों के आंसर राइटिंग बिल्कुल करते रहिए, ठीक है, ताकि आपके, आपका क्या हो सके, हैबिट बना रहे। और इससे क्या होगा कि आप एग्जाम में बहुत अच्छी जो है यहाँ पे जो आंसर राइटिंग कर सकते हो, ठीक है। तो ये सारी चीज़ों को आपको ध्यान देनी है। अच्छा, ये तो हो गई कि आपकी स्ट्रेटजी इस तरीके से होनी चाहिए। क्या आप इस स्ट्रेटजी को फॉलो करने के लिए आपको बहुत ज़्यादा पढ़ने की आवश्यकता है? नहीं, देखो आपको जो है केवल दो घंटे रोज़, ठीक है, ये याद रखना कि दो घंटे डेली आपके होने ही चाहिए, ठीक है। ये मैं आपको बता रहा हूँ, केवल एक सब्जेक्ट, जैसे मान लो कि यहाँ पे मैं chemistry की बात कर रहा हूँ, ठीक है, तो chemistry को आप यदि दो घंटे दे देते हो तो ये इनफ है। और इससे जो है आपको मैं गारंटी देता हूँ कि पंचानवे से सौ के बीच में आपका मार्क्स रहेगा, ठीक है, इससे कम आपका नहीं होगा अगर इसको एक साल फॉलो कर, कर लेते हो तो, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आप ध्यान रख सकते हो। दो घंटे आप किस तरह से यूज़ करना है ये मैं अभी आगे बताऊंगा। और इस देखो ये सारा जो आपका सिस्टम मैंने अभी आपको बताया कि आपको किस तरीके से रिवीजन करनी है, नोट्स बनानी है, ठीक है, इस समय आपको हेल्प कर सकता है अब आप सबके जोरदार डिमांड पे आया हुआ एक एम बैच, ठीक है। हमने एक एम बैच लॉन्च, लॉन्च किया है जो कि आप, अ, हमारा बिट, अ, जो एप्लीकेशन है, मोबाइल एप्लीकेशन, वो प्ले स्टोर पर अवेलेबल है, आप उसको डाउनलोड कर सकते हो और वहाँ से जो है आपको बहुत सारी चीज़ें आपको को मिल सकती हैं। आप हमारे एम बैच को ज्वाइन कर सकते हो बिल्कुल बेहद सस्ते प्राइस पर। मैंने इतने कम प्राइस रखे हैं कि हर बच्चा, एक एक बच्चा जो है यहाँ पे अफोर्ड कर सकता है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो जो, अ, इस, अ, ये कोर्स अगर आप लोग परचेज कर लेते हो तो इसमें आपको लोगों को क्या मिलता है ये मैं आपको बता देता हूँ। इसके बाद हम लोग स्ट्रेटजी जो है डिस्कस करेंगे कि किस तरीके से आपको नोट्स बनाने चाहिए, स्टडी करनी चाहिए, ये सारी चीज़ें मैं आपको आगे क्लियर कर दूंगा, ठीक है। तो देखो इस बैच में, इस बैच को ज्वाइन करते ही आपको जो है प्रत्येक वीडियोज़ का जो है ना, प्रत्येक जो आपके chapters हैं उसका वीडियोज़ मिल जाएंगे आपको, ठीक है। यानी कि जैसे सोलह चैप्टर हैं तो चैप्टर बाय चैप्टर बहुत अच्छे से डिटेल्ड वीडियो आपको यहाँ पे अवेलेबल करवा दिया जाएगा, ठीक है। इसके अलावा जो है chapter wise important question answer जो है आपको यहाँ पे दिए जाएंगे। यानी कि इस एक चैप्टर जैसे ही, जैसे मान लो कि सॉलिड स्टेट आपका ख़त्म हुआ तो सॉलिड स्टेट के बाद क्या हो जाएगा आपका यहाँ पे कि उसके सारे ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव प्रश्न भी आपको करवाए जाएंगे, ठीक है। इसके अलावा जो है आपको चैप्टर वाइज नोट्स मिल जाएंगे सारे, जो यहाँ पे आपको एक नोट्स सेक्शन मिल जाएगा इसी बैच में, और वहाँ पे जो है सारे नोट्स मिलेंगे आपको, अच्छे से आप स्टडी कर सकते हो, ठीक है। इसके अलावा हम आपको प्रैक्टिस सेट भी रिवीजन करवाएंगे, ठीक है। समय समय पर जब समय आएगा तो हम आपको प्रैक्टिस सेट देंगे, मॉडल सेट देंगे, ठीक है। ये सारी चीज़ें जो है आपको हम फ्री ऑफ कॉस्ट यहाँ पे दे देंगे, ठीक है। साथ में लाइव क्लासेस में आके मैं आपको समझाऊंगा सारी चीज़ें। और इसके अलावा जो है मैं आपको नौ साल, पिछले नौ साल का जब एग्ज़ाम का टाइम आएगा तो नौ साल का जो है आपको प्रीवियस ईयर का पेपर भी मैं आपको यहाँ पे करवा के दे दूंगा, ठीक है। इसके अलावा आप जो है यहाँ पे क्या कर सकते हो, टेस्ट में पार्टिसिपेट कर सकते हो। ऑल्दो ये टेस्ट जो है सभी बच्चों के लिए फ्री होती है, लेकिन कुछ पेड बच्चों के लिए जो है यहाँ पे कुछ जो है यहाँ पे क्या होते हैं कि ख़ास तरह के भी हम लोग यहाँ पे टेस्ट ऑर्गेनाइज करवाते हैं, तो उसमें आप पार्टिसिपेट कर सकते हो। साथ ही आपके लिए जो है काफ़ी सारे मोटिवेशनल वीडियोज़ आपको मिलेंगे ताकि आप समय समय पर मोटिवेटेड होते रहो और पढ़ाई करते रहो। उसके अलावा जो है यहाँ पे स्पेशल टिप्स भी एग्जाम के लिए कि एग्जाम में किस तरह से लिखें तो ज़्यादा मार्क्स आएगा, ठीक है, या फिर किस तरीके से हम लोगों को वहाँ पर बैठना चाहिए या क्या करना चाहिए, वो सारी चीज़ें मैं आपको इसके अंतर्गत बताऊँगा। और एग्ज़ाम के टाइम तक, ठीक है, यदि आप जैसे अभी कोर्स परचेज करते हो तो अभी से एग्ज़ाम तक हम लोग आपको बिल्कुल हंड्रेड परसेंट फुल सपोर्ट करेंगे। कोई भी कहीं से तैयारी में कभी भी दिक्कत नहीं आएगी। अगर किसी भी तरह के जैसे वीडियोज़ आपने देखा, अब आपके सवाल बच गए तो वहाँ पे आपको एक आस्क डाउट करके सेक्शन मिलेगा ऐप में, वहाँ पे डाल दो, आपको वहाँ पे रिप्लाई मिल जाएगा। अदरवाइज़ वहाँ से अगर नहीं हो रहा है तो आप कभी भी एक कॉल नंबर मिलेगा आपको, ठीक है, और उसके साथ जो है आपको एक व्हाट्सएप ग्रुप में भी हम लोग ऐड करेंगे और वहाँ से क्या होगा कि आप लोग जो है हम लोग आपको आप कॉल कर सकते हैं और हम लोग आपको किसी भी सवाल का जवाब देने के लिए हमेशा तैयार रहेंगे। इसके अलावा जो है आस्क यहाँ पे क्या कर सकते हो, कोई भी प्रश्न पूछ सकते हो, यही मैंने अभी आपको बताया। इसके अब देखिए, अब समय सवाल आता है कि आप इस बैच को ज्वाइन कैसे कर सकते हो, तो सिंपली आपको प्ले स्टोर से हमारा ऐप डाउनलोड करना है, ठीक है। और आप जिस भी सब्जेक्ट से हो, ठीक है, जैसे मान लो कि कुछ बच्चे पी सी एम से होते हैं, फिजिक्स केमिस्ट्री और मैथ, कुछ बच्चे होते हैं P P M sorry P C B से होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जिस भी आपके स्ट्रीम है, इस स्ट्रीम का पर जाइएगा, क्लिक करिएगा और वहाँ पे आपको सारी चीज़ें आपको डिटेल में दिख जाएंगी। अगर आप लोग डिजिटल पेमेंट यूज़ करते हो तो पेटीएम, पेटीएम से पेमेंट कर सकते हो वहाँ पे, अदरवाइज़ गूगल पे और फिर फ़ोन पे इत्यादि से भी आप लोग वहाँ पे क्या कर सकते हो, पेमेंट कर सकते हो। और वहाँ पे क्या हो जाएगा, आपका कोर्स जो है अनलॉक हो जाएगा और आप वहाँ पे ईजिली आप क्या कर सकते हो, वीडियो वॉच कर सकते हो, ठीक है। इसके अलावा यदि आप लोग डिजिटल पेमेंट यूज़ नहीं करते तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो, ये हमारा बैंक अकाउंट डिटेल है। और यहाँ पे क्या हो जाएगा कि आप इस अकाउंट पे आपको क्या करनी है कि सिंपली अकाउंट नंबर से जो है पे बैंक में जाके पे कर देनी है और साथ में जो आपको रसीद मिलेगी उसका जो है एक फ़ोटो क्लिक करके इस नंबर पे सेंड कर देनी है और साथ ही साथ इस नंबर पे कॉल कर लेना है, ठीक है। और वहाँ पे क्या हो जाएगा कि आपका जो है कोर्स अलाउ कर दिया जाएगा और सिंपली अपने स्मार्टफोन की मदद से जो है आप अपने कोर्स को वॉच कर सकते हो, ठीक है। और कभी भी किसी भी तरह की दिक्कत आए तो आप हमें कॉल कर सकते हो, ठीक है। अब हम लोग बात करते हैं कि यहाँ पे क्या कि How to study online, online हम लोगों को कैसे पढ़ना चाहिए, ठीक है। देखो ऑनलाइन पढ़ने के लिए ना दो तीन चीज़ें अभी अभी क्या हुआ है, बच्चे काफ़ी कंफ्यूज करते हैं कि ऑनलाइन हमें पढ़ना कैसे चाहिए, क्योंकि अभी अभी क्या होता है कि अभी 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 तक तो आपने ऑफलाइन पढ़ा है, अभी आप नए नए ऑनलाइन में आए हो। अगर कुछ बच्चे पहले से ऑफ ऑनलाइन पढ़ रहे हो तो अच्छी बात है, यदि नहीं तो आप यदि आपके लिए ये पहला एक्सपीरियंस है तो निश्चित रूप से इन बातों पर आपको ऑनलाइन स्टडी में ध्यान देनी चाहिए कि आपको सबसे पहले बुक पढ़ के आनी चाहिए, ठीक है। जो भी आप जैसे chapter 1 पढ़ रहे हो तो chapter 1 का पूरा आपको एटलीस्ट एन सी ई आर टी आपको अच्छे से पढ़ लेनी चाहिए। उसके बाद जो है आप वीडियोज़ देखो। अब वीडियोज़ में यहाँ क्या होंगे कि पीपीटी पे जो पढ़ाई होती है उसमें देखो पीपीटी और फेस कैम दोनों तरह के वीडियोज़ आपको मिलेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे जो पीपीटी पे पढ़ाई होगी ना उसमें 20 मिनट का वीडियो होते हैं, एटलीस्ट एक क्लास जो है आपको 20 मिनट का होगा या फिर ज़्यादा से ज़्यादा 45 मिनट का होगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे क्या होता है कि इस वीडियोज़ में जो है ना आपको पहले बार में पूरा वीडियो देखनी है, कुछ नहीं करना है, आपको सिर्फ देखना है, ठीक है। उसके बाद दूसरी टाइम में क्या करो कि इस वीडियो को देखो और साथ-साथ नोट्स भी तैयार करते हुए चलो। अब नोट्स कैसे तैयार करना है ये मैं अभी आपको आगे बताऊंगा। अब देखो इसके लिए क्या करनी, अब क्या करना है कि आपने जो नोट्स बनाए ना, इस नोट्स को आप जैसे अगले दिन अगला वीडियो देख रहे हो आप, तो पिछले वीडियोज़ के लिए जो भी आपने नोट्स बनाए हैं उसको एक बार किताब पढ़ पढ़ लो, फिर उसके बाद नोट्स पढ़ लो और फिर आ जाओ यहाँ पे क्या करने के लिए, यहाँ पे आप अगले वीडियोज़ को देखने के लिए, ठीक है। ऐसा कम से कम 7 दिन करिए और सात, सात दिन कर, करने के बाद जो है आप इसको छोड़ सकते हो कंटिन्यू, लेकिन 7 दिन, पिछले 7 दिन का रिवीजन हमेशा करते चलिए, ठीक है। अब आ जाइए, ये तो पिछले 7 दिन के रिवीजन करने की बात है कि अगला वीडियो कैसे देखें। अब सप्ताह सप्ताह में होता है कुल 7 दिन, ठीक है। अब ध्यान दीजिए यहाँ पे रिवीजन का लिए ये सबसे महत्वपूर्ण चीज़ है जो बच्चे अक्सर यहाँ पे यही चीज़ नहीं करते हैं और यही चीज़ टॉपर बच्चों में जो है पाई जाती है, जो आम बच्चों में नहीं पाई जाती है। अब क्या है ये चीज़, तो देखिए यहाँ पे जो है ना आपको बांट लेने हैं कि 5 दिन प्लस 1 दिन, फाइव प्लस वन लिखा है मैंने, और फिर 1 दिन। अब इसमें देखिए 5 दिन क्या करनी है आपको, पीछे वाली वीडियोस जो, जो भी आपने चैप्टर, जैसे मान लो कि चैप्टर नंबर 3 पढ़ा आपने, ठीक है, 3 पढ़ रहे हो आप। अब यहाँ पे देखो चैप्टर नंबर 3 में जो भी वीडियोज आ रहे हैं उसको आप 5 दिन तक रिवीजन करते हुए चलो। छठा दिन क्या करो कि chapter 1 रिवीजन कर लो, ठीक है। ये पहले वीक की मैं बात कर रहा हूँ, पहला, ये पहला वीक का सात, सात दिन है, ठीक है। तो अब यहाँ पे 5 दिन आपने रिवीजन करी जो आप कंटिन्यू तीसरा चैप्टर पढ़ रहे हो उसका। अब यहाँ पे छठा दिन क्या किया आपने, chapter 1 रिवीजन कर लिया, और यहाँ पे क्या कर लो, सातवां दिन आप रेस्ट ले सकते हो, ठीक है। और इस दिन आप सिर्फ एक काम कर लो कि सातवें दिन जो है आप सिर्फ एक टेस्ट दे लेना है, 10 मिनट का क्वेश्चन, 10 मिनट का जो है 20 मिनट का या फिर पच्चीस मिनट का, जिस भी तरह से ऑर्गेनाइज किया जाता है टेस्ट Education baba App में ही, वहाँ जाके आप फ्री ऑफ कॉस्ट वहाँ पे बिल्कुल आप पार्टिसिपेट कर लो और आपको इससे पता चलेगा कि आपने कितना सीखा हुआ है, ठीक है। अब ये हो गई। अब दूसरे वीक में भी फिर क्या करना है, दूसरे वीक की बात करिए तो दूसरे वीक में फिर पाँच दिन आप जो चैप्टर नंबर तीन पढ़ रहे हो उसका रिवीजन करिए और फिर छठवां दिन जो हो जाएगा, पाँच दिन के बाद छठवां दिन चैप्टर नंबर टू पढ़ लीजिए, फिर यहाँ पे क्या कर लीजिए, यहाँ पे एक दिन रेस्ट ले लीजिए, ठीक है। तो इस तरीके से अगर आप अच्छे से तैयारी कर लेते हो तो आपका जो है मार्क्स निश्चित रूप से आने ही आने हैं, ठीक है। तो इस तरीके से आप ऑनलाइन स्टडी को जो है काफ़ी मजबूत और दमदार बना सकते हो, है ना। अब हम लोग बात करते हैं टाइम टेबल क्या होनी चाहिए। मैंने बताया कि आपको एक सब्जेक्ट के लिए दो घंटा इनफ होता है, काफ़ी इनफ होता है। आप यदि फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथ्स, जैसे मान लो कि मैं मान लेता हूँ यहाँ पे हाइपोथेटिकली कि ये तीन सब्जेक्ट आपके हैं, तो दो यहाँ पे पाँच से छः घंटे की पढ़ाई इनफ होती है, ठीक है। तो ये आपको करनी ही करनी चाहिए रोज़। अब जैसे मान लो कि दो घंटा आपने chemistry के लिए दे दिया, तो अब यहाँ पे क्या करनी कि आधे घंटे आपको बुक रोज़ पढ़नी है। इसके अलावा जो है एक घंटे में वीडियोज़ और नोट्स बनाने हैं, ठीक है। एक घंटे में वीडियोज़ देख लो और फिर नोट्स बना लो। एटलीस्ट आप वीडियोज़ को दो बार देखिए, ठीक है। निश्चित रूप से दो बार देखिएगा तो ज़्यादा बेहतर आपको रिजल्ट मिलेगा, ठीक है। और इसी में आपको नोट्स बना लेने हैं। और फिर जो लास्ट यहाँ पे थर्टी मिनट बचते हैं, इसमें आप क्या कर लीजिए, रिवीजन कर लीजिए, यानी कि बुक रीडिंग, फिर रिवीजन और फिर वीडियोज़ देखिए और फिर उसके साथ नोट्स बनाइए। ये सारी चीज़ें आपको करनी है। और ये तो हो गए, ये आप पाँच दिन करिए जैसा मैंने अभी आपको बताया था पीछे रिवीजन के लिए, और छठा दिन सिर्फ रिवीजन करिए, ठीक है, क्योंकि एक पूरे चैप्टर को आपको रिवीजन करना होता है। तो इस तरीके से आप करोगे तो बहुत ही अच्छे से आपको रिजल्ट मिलेगा, ठीक है। ये सारी चीज़ें आपको करनी चाहिए। अब आ जाइए, आपको जो है यहाँ पे हर वीकेंड में जो है एक टेस्ट में पार्टिसिपेट निश्चित रूप से करिए, बिल्कुल भी आपको जो है बहुत ही बेहतरीन रिजल्ट देखने को मिलेगा। अब बात आती है कि नोट्स कैसे बनाएं हम लोग। तो देखो नोट्स जो है हमेशा दो तरीके से बना सकते हो। एक तो पहली बार आपको कंप्लीट वीडियो देखनी है, दूसरी बार आप चाहो तो वीडियोस देखते हुए नोट्स बना लो, या फिर इससे बेहतर होगा कि आप दूसरी बार वीडियोस देखने से पहले आप अच्छे से पहले नोट्स बना लो कि आपको क्या-क्या याद रहा है, और फिर वीडियोस देखो और उसमें से जो भी छूट गया पॉइंट उसको आप अच्छे से फिर से डिनोट करिए और उसको हाईलाइट कर लीजिए अपने नोट्स में, क्योंकि वो पॉइंट जो है आपसे छूट गए थे, ठीक है। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, जो भी पॉइंट यहाँ पे छूट गया उसको हाईलाइट कर लीजिए, या फिर जो महत्वपूर्ण लग रहा है आपको कि ये एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण हो सकता है उसको भी हाईलाइट कर लीजिए, ताकि आप क्या हो सके कि जब रिवीजन करें तो उस पर ज़्यादा आपका ध्यान जाए और आपको जो है याद रह सके, ठीक है। तो इन चीज़ों पे आप ध्यान रखिए।
उसके अलावा हम लोग बात करते हैं कि मैं हेल्थ कैसे मेंटेन रखें। देखिए, जब जब भी आप पढ़ाई करते हैं तो आपके शरीर में सबसे ज़्यादा जो कमी होती है वो यहाँ पे पानी की होती है। तो आप पानी सही मात्रा में लीजिए और यहाँ पे सही खाना खाइए, हेल्दी खाना खाइए, ठीक है। और प्रत्येक दिन जो है आप कम से कम सात घंटे सोइए। सोने के साथ कोई कंप्रोमाइज़ नहीं, क्योंकि ये जो है आप जितना ज़्यादा सोएंगे, यहाँ पे देखिए ज़्यादा सोने का मतलब ये नहीं कि आप दस घंटे बारह घंटे सो रहे हैं तो फिर आपकी पढ़ाई डिस्टर्ब हो जाएगी। तो सात घंटे जो है एक आइडियल सिचुएशन होती है कि सात घंटे यदि आप सो लेते हो तो आपका माइंड जो पूरी तरह से रिफ्रेश हो जाता है। साथ में आप योगा की आदत डालिए, एटलीस्ट आधे घंटे जो आप कम से कम योगा करिए करें, ताकि हो, क्या हो सके कि आपका हेल्थ मेंटेन रह सके, ठीक है। और याद रखें, यदि आप लोग ऑनलाइन क्लासेस ले रहे हो तो एक साथ कभी भी तीस मिनट से लंबा वीडियो ना देखें, क्योंकि तीस मिनट से ज़्यादा लंबा वीडियो देखने पे आपके आँखों पे जो है हमेशा यह जोर पड़ता है। याद रखिए कि जब भी आधे घंटे हो जाए तो कम से कम एक आ, एक या दो मिनट के लिए दूर तक दूर तक देखिए, यानी कि लंबी दूरी पर दूर की कोई वस्तु यदि दूर में रखी हुई है तो उसको देखें, ताकि क्या हो सके कि आपकी आँखों की जो रेटिना होती है वो नज़दीक देखते देखते थोड़ी सी टाइट हो जाती हैं, तो उनमें लचक बढ़ सके, इसलिए थोड़ी सी दूर देखोगे तो आपकी आँख हमेशा सलामत रहेगी, ठीक है। इस तरह से आप अपने हेल्थ का जो है ध्यान रख सकते हो। साथ ही याद रखिए कि आपको एक साल के लिए, एटलीस्ट वन ईयर के लिए जो भी अननेसेसरी कॉल हैं, जैसे कि कुछ लोग फ़ोन पे लगे रहते हैं दिन रात, है ना, आपको पता ही होगा कि कुछ स्पेशल टाइप के फ़ोन आते हैं ना, तो उन सब चीज़ों से जो है थोड़े से दूर रहिए। साथ ही साथ आपको कोई भी लंबा समय के लिए पढ़ाई से दूर होने वाला काम नहीं करना है, जैसे कि आपने दस पंद्रह दिन का प्लान किया और किसी रिलेटिव के यहाँ चले गए, तो ऐसा मत करिए, क्योंकि एलेवेंथ ट्वेल्थ का जो समय होता है प्रत्येक बच्चे के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होता है, ठीक है, क्योंकि ये चीज़ जो है आपको पूरी ज़िंदगी भर ये सर्टिफिकेट काम देने वाली है, ठीक है, तो इसको बहुत अच्छे से करिएगा। इसके अलावा जो भी अननेसेसरी फ्रेंड हैं उनसे दूर दूरी बना के रखिए, ठीक है। दूरी बना के रखने का ये मतलब बिल्कुल नहीं मैं बता रहा हूँ कि आप बस अपने दोस्ती ही तोड़ लो, दोस्ती मत तोड़िएगा, ठीक है। लेकिन याद रखिए कि आप ऐसे दोस्तों के साथ रहें, दो चार पाँच ऐसे ही फ्रेंड रखें जिसके साथ आप रह सकें, और वो भी, उनका भी एटीट्यूड इस तरह का हो कि वो भी पढ़ रहे हों, तो इससे क्या होगा कि आपका जो दिमाग है हमेशा पढ़ाई की तरफ रहेगा और आप जो है बहुत अच्छे से यहाँ पे अपनी पढ़ाई को रेगुलेट कर पाओगे। इसके अलावा अपने रिलेटिव, जो भी रिलेटिव हैं, जो भी निगेटिव टाइप के लोग हैं, इनसे दूर रहिए। और साथ ही साथ जो है यहाँ पे सोशल मीडिया जो है आजकल सबसे बड़ा, ये तो गर्लफ्रेंड से भी बहुत ज़्यादा बड़ा जो है एक क्या हो गया है, आ, समस्या बन गई है, तो सोशल मीडिया से थोड़ी सी दूरी बना के रखिए। या फिर आप ऐसे कर सकते हो कि आप जो है ये बना लो कि मैं दो घंटे ही दिन में सोशल मीडिया यूज़ करूँगा। आप टाइम फिक्स कर लो कि जैसे चार से लेकर छः बजे तक मैं सोशल मीडिया यूज़ करूँगा, ठीक है। तो इस तरह से आपका क्या हो जाएगा कि एक रेगुलेशन आ जाएगा और आप जो है फालतू का समय जो आपका मोबाइल में वेस्ट हो जाता है वो आपका नहीं होगा, ठीक है। तो याद रखिए जो भी आपके यहाँ पे सोशल मीडियाज़ हैं उनको आप चार से छः के बीच में खोलें तो ये जो है आपके लिए ज़्यादा बेहतर हो जाएगा, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आप ध्यान रख सकते हो ताकि जो है आप अच्छे से अच्छे स्कोर कर पाओ और भविष्य में काफ़ी सफल हो पाएँ, ठीक है। साथ ही साथ आप टीचर अपने चुनने में थोड़ा सा वक्त लें, एक टीचर जो है एक या दो सब्जेक्ट ही बेहतर पढ़ा सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे क्या करिए कि आप जो है निश्चित रूप से टीचर चुनने में समय लीजिए, अच्छे से टीचर चुन लीजिए, लेकिन जब चुन लें टीचर तो आप जो यहाँ पे क्या करें, उन टीचर का सम्मान करें, क्योंकि सौ प्रतिशत सही कोई भी नहीं होता, ठीक है। थोड़ी बहुत मिस्टेक तो हो ही जाती है, लेकिन ऐसा भी नहीं कि ऐसा शिक्षक चुन लें जो बार बार मिस्टेक ही कर रहा हो, तो फिर ऐसे में इसका ये मतलब हुआ कि उस टीचर के पास नॉलेज नहीं है, उस टीचर को आपको छोड़ देना चाहिए। लेकिन आप हमेशा ध्यान रखिए कि जो टीचर आपको बहुत अच्छे से पढ़ा रहे हैं उस टीचर का सम्मान ज़रूर से करें, ठीक है, जिससे आप पढ़ रहे हैं उनका सम्मान करें। उसके अलावा जो है यहाँ पे आपको ये सारे जो पॉइंट मैंने बताए, ये सारे पॉइंट इस बेसिस पे हैं कि जो भी टॉपर्स मुझे मिले हैं उन्होंने जो गुण मुझे बताया कि मैंने ऐसा किया, मैंने ऐसा किया, उस आधार पर मैंने आपको बताया है। तो इस चीज़ को निश्चित रूप से अपने जीवन में उतारने का कोशिश करिएगा, फॉलो करिएगा और कोशिश करते हैं कि आप कभी ना कभी यहाँ पे अगले साल यानी कि 2022 में क्या हो जाए, एक टॉपर के रूप में उभर सकें, ठीक है। और यदि आप इसके अलावा भी कुछ प्रश्न आपके बच जाते हैं तो यहाँ पे आप मुझे सोशल मीडिया पे फॉलो कर सकते हो, जैसे इंस्टाग्राम, ट्विटर, फेसबुक पे अनुराग झा ऑफिशियल के नाम से यहाँ पे मैं अवेलेबल हूँ, आप कोई भी प्रश्न पूछ सकते हो। अच्छा, यदि आपको बुक कौन सा रेफरेंस बुक लेना है कि एसपीडी का लें या फिर कोई भी पब्लिकेशन का लें, जैसे कि ओसवाल हो गया, स्टूडेंट फ्रेंड्स हो गए, तो इस तरह के अगर कोई भी आपको मन में सवाल आ रहा है तो निश्चित रूप से कमेंट करके बताइएगा, मैं आपको उस पर भी एक सेपरेट वीडियो दे दूंगा, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें को आप ध्यान में रखिएगा। साथ ही साथ आप ये भी बताइए कि आपको ये वीडियो कैसा लगा, अगर अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक जरूर से करिए, साथ में शेयर करिए और अपने दोस्तों को भी दीजिए ताकि वो उन्हें भी इस वीडियो का फ़ायदा मिल सके और वो भी बहुत अच्छे से हमारा क्या कर सके, यहाँ पे पार्टिसिपेट कर सके। आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं, तब तक के लिए नमस्कार, गॉड ब्लेस यू ऑल।